अगर आप भी मुटापे को लेकर परेशान हैं और अपने डाइट चार्ट में बदलाव करके वजन कम करना चाहते हैं तो आपको यह जानना जरूरी है कि आपकी थाली में रोटी होनी चाहिए या चावल. वजन घटाने के लिए अकसर चावल छोड़ने के लिए कहा जाता है. लेकिन चावल खाने से वजन बढ़ता नहीं बलकी घटता है. चावल में काबोहाइडरेट और फाइबर पाया जाता है. चावल हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड है. इसका मतलब यह है कि यह बहुत जल्दी पच जाता है जिसके कारण बलड शुगर का स्तर तेजी से बढ़ जाता है. यह जल्दी पच जाता है ऐसे में उतनी जल्दी भूट भी महसूस होने लगती है और हम ओवेटीग करने लगते हैं. एक स्पच की माने तो चावल एक ऐसा खाना है जिसे पूरी तरह से चोड़ना काफी मुश्किल है. इसलिए वजन घटाने के लिए हमें अधिक विटामिन और मिनरल से युक्त भोजन करना चाहिए और यह घर में पाए जाने वाले चावलों में मौजूद नहीं होता है. सभी तरह के चावल में एक जैसी ही कैलोरी मौजूद होती है. चावलों में इक जैसी करना चाहिए यह खाना चाहिए इसके अलावा चावल का रंग जितना गहरा होता है उसमें उतना ही अधिक एंटियोक्सिदेंट पाया जाता है. ब्लैक राइस को पॉलिश नहीं किया जाता है और इसमें फोलेट विटामिन बीच है, जिन्क पर नियासिन पूर्शक तत्वप पाई जाते हैं. एक कप लेक राइस में लगभग 280 कैलोरी पाई जाती है. ब्राउन राइस चावल की एक किस्म है जो वजन घटाने में मदद करती है. इसमें अधिक फाइबर पाया जाता है जो मेटेबिलिजम को बढ़ाता है और वजन घटाने में मदद करता है. 100 ग्राम ब्राउन राइस में 111 कैलोरी मौजूद होती है. इस चावल से बनी किचरी खाने पर वजन कम होता है इसके अलावा सर्दी के मौसम में इस चावल का उप्योग सूप बनाने और चिकन या मच्छी के साथ खाने में किया जाता है. लाल चावल में इंथोसाइनिन नामक एंटियोक्सीडेंट पाया जाता है जिसकी वजह से यह गहरे रंग का होता है. इसमें मौजूद एंटियोक्सीडेंट में वजन घटाने का गुन पाया जाता है. इसके अलावा रेड राइस खाने से मेटेबिलिजम भी मजबूत होता है. एक कप रेड राइस में 200 सोलग कैलोरी पाय जाती है.